तो गाइस हम इस वीडियो पे बात करेंगे captain Miller Movie के बारे में, स्टारिंग धनुष, संदीप किशन, शिव राजकुमार सर, प्रियंका मोहन, ऐसे बहुत सारे दिग्गज कलाकार इस फिल्म में नजर आए हैं। पहले मैं आपको बता देना चाहूंगा कि captain Miller Movie मुझे कैसा लगा। एक ही वर्ड में अगर बोलूँ तो भाई सुपर, मजा आ गया, लिटरली मजा आ गया, बहुत ही अच्छा लगा। ट्रेलर देख करके कुछ ऐसा फील हो रहा था कि captain Miller एक सिपाही हैं और उसके उस, उनके साथ बहुत अत्याचार हुआ है अंग्रेज के हाथों, उनके परिवार के साथ बहुत अत्याचार हुआ है, उसके गांव के साथ बहुत अत्याचार हुआ है और उसका बदला लेने के लिए वो अभी डकैत बन गया है, अंग्रेजों को मार रहा है। कुछ इस तरह का फील होता था ट्रेलर देख करके। लेकिन जब फिल्म हम देखते हैं भाई साहब बहुत कुछ देखने को मिलता है, बहुत कुछ देखने को मिलता है जो कि कई सारे पहलुओं से हो करके कहानी जाती है। भाई भाई की कहानी को दिखाई जाती है, भाई भाई की प्यार को दिखाया जाता है, माँ बेटे के प्यार को दिखाया जाता है, प्यार की कहानी को दिखाया जाता है। एक गांव के साथ उनके जो मंदिर है, उनका जो भगवान है, उनके साथ क्या रिश्ता है, कितना गहरा रिश्ता है, उसके ऊपर फिल्म को बनाया गया है। राजाओं का, अंग्रेजों का किस तरह से एक गांव के ऊपर अत्याचार होता है, किस तरह से वो लोग गांव, गांव वालों को लूटते हैं, वो सारा चीज़ भी इस फिल्म में देखने को मिलता है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें, एक सच्ची एक सच्चा सिपाही क्या होता है वो भी इस फिल्म में देखने को मिलता है। तो इतने सारे पहलुओं से होकर के ये कहानी जब आगे चलती है भाई बहुत मज़ा आ जाता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो धनुष क्या एक्टर है भाई साहब, क्या एक्टर है। मतलब हर एक फ्रेम में उनका जो एक्सप्रेशन देखने को मिलता है, उनका जो एक्टिंग देखने को मिलता है, गुस्सा वाला हो, इमोशन वाला हो, एक्शन वाला हो, मजा आ जाता है भाई साहब, लिटरली मजा आता है। बंदा हर एक फ्रेम में आपका दिल लूट ही लेगा, आपका दिल लूट ही लेगा। इस फिल्म में मुझे बहुत सारे सीन हैं जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मेरा फेवरेट बन गया। पहला तो धनुष का जो एंट्री होता है, आमतौर पे हर एक फिल्म में क्या होता है कि एक ही सीन में हीरो का एंट्री होता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, दो दो सीन चल रहे होते हैं मेरे भाई, दो दो सीन चल रहे होते हैं। एक सीन में धनुष जा करके पूरा दर्दीला डांस करते हैं, जिसका छोटा सा झलक हमें ये ट्रेलर में भी देखने को मिला था। वही दर्दीला डांस में उनका फेस रिवील होता है और दूसरे वाले सीन में एक साथ चल रहा होता है, दो दो सीन, ओके, दो दो सीन एक साथ चल रहा होता है और दूसरे वाले सीन में वो जा करके अंग्रेजों को मार रहे होते हैं। मतलब दो दो सीन में, एक सीन में पूरा दर्दीला डांस एकदम से गुस्बम वाला खतरनाक रूप के साथ, और दूसरे सीन में एकदम से खतरनाक दिल दहलाता एक्शन। मतलब दो दो सीन में उनका फेस रिवील जो है दो दो बार होता है, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, यूनिक लगा, मजा आ गया। ओके, उसके बाद जो फर्स्ट टाइम अंग्रेजों के ऊपर उनका गुस्सा आता है, first time, okay, first time जब अंग्रेजों के ऊपर गुस्सा आता है, फर्स्ट टाइम जो मारते हैं ना, वो वाला सीन एकदम से मुझे मस्त लगा, एकदम से गुस्बम दे दिया कि भाई ऐसा होना चाहिए था इस सीन में। उसके बाद मुझे इंटरवल वाला फाइट सीक्वेंस बहुत अच्छा लगा, जब मूर्ति लूटने वाला जो फाइट सीक्वेंस होता है बहुत जबरदस्त लगता है। उसके बाद गांव को बचाने वाला जो फाइट सीक्वेंस होता है भाई, ओ हो हो हो, वहां पे जो बीजीएम गूंजता है ना, जो रैप सॉन्ग के साथ, मजा आ जाता है भाई साहब। वो भी सॉन्ग जो डिजाइन करे हैं बहुत अच्छा लगता है, हिंदी में भी बहुत ही अच्छा लगता है। ओके, तो ऐसे बहुत सारे खतरनाक सीन है इस फिल्म में, बहुत सारे एक्शन सीन है इस फिल्म में जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। ओके, अगर यहाँ पे हम बीजीएम की बात करें तो वही रैप सॉन्ग वाला बीजीएम बहुत अच्छा लगा और इसमें जो गाने भी हैं भाई साहब वो भी बहुत ही कमाल के हैं। एक सॉन्ग है जिसमें शिवा राजकुमार सर और ये धनुष का डांस देखने को मिलता है, बहुत ही अच्छा लगता है। जो डांस आप देखोगे ना भाई साहब, क्या खतरनाक कोरियोग्राफी है। आप ये सॉन्ग के बारे में पहले से भी मैं आपको एक बार बताया था, ऐसे कंधा पकड़ करके जो नाचते हैं दोनों भाई, बहुत अच्छा लगता है वो सॉन्ग। आप जब देखोगे, जिस तरह का म्यूजिक है, जिस तरह का गाना है, जिस तरह का डांस मोमेंट है गांव के लोकेशन के साथ, बहुत ही अच्छा वाइब देता है, बहुत ही अच्छा फील होता है। इस फिल्म में हमें शिवा राजकुमार और संदीप किशन को कम ही देखने को मिलता है। जैसे कि मैंने आपको ट्रेलर के रिव्यू में ही बोल दिया था कि इन दोनों का कैमियो टाइप का कुछ होगा। और इस फिल्म का जो सीक्वल वगैरह जो है, इस फिल्म ये फिल्म भी जो है ख़त्म नहीं हुआ है, हमें दूसरे पार्ट के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा फिर। ओके, मतलब ख़त्म हुआ है लेकिन दूसरा पार्ट फिर आने की गुंजाइश रखती है और उसी पार्ट में इन तीनों को हमें खास तौर पे अच्छी तरह से देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें जितने टाइम भी ये लोग निकले हैं, मतलब शिवा राजकुमार और संदीप किशन भाई साहब तबाही दे करके ही गए हैं, बहुत अच्छा लगा। प्रियंका मोहन का भी एक्टिंग जो है बहुत अच्छी लगी। ओके, तो फिल्म ओवरऑल भाई सुपर्ब है, बहुत मज़ा आया, लिटरली बहुत मज़ा आया। आप अवॉइड बिल्कुल नहीं कर पाओगे इस फिल्म को और आप ज़रूर एंजॉय करोगे, बहुत अच्छा लगेगा, लिटरली बहुत अच्छा लगेगा। अगर आप अभी तक ये फिल्म नहीं देखे हो कैप्टन मिलर, तो जा करके देखो, बिल्कुल भी मन में थोड़ा सा भी शंका मत रखो कि ये फिल्म कैसा होगा कैसा नहीं। मैं फुल्ली रिकमेंड करूंगा इस फिल्म के ऊपर कि आप लोग जाओ और देखो। ओके, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। अभी तक आप लोग अगर देख चुके हो तो मुझे comment करके बताइएगा कि आपको कैप्टन मिलर मूवी कैसी लगी। ओके भाई साहब, एंड ऑफ दिस वीडियो में एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा। बारह तारीख हमें चार चार फिल्म देखने को, मतलब चार चार फिल्म रिलीज हुई है। हनुमान मूवी हो गया, कैप्टन मिलर मूवी, गुंटूर कारम और ये आयलैंड मूवी रिलीज हुआ। और आज की डेट को अगर मिला दे तो सैंधव मूवी भी आ चुकी है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, इसमें से मैं हनुमान मूवी भी देखा, कैप्टन मिलर भी देखा और दोनों फिल्म मुझे बहुत ही ज़्यादा खास लगे, मतलब सिर्फ अच्छा नहीं बहुत ही अच्छा लगे। ओके, मतलब पूरा खास लगे। अभी मुझे ये तीन फिल्म के ऊपर अभी जाना है, जैसे कि गुंटूर कारम हो गया, आयलैंड हो गया, सैंधव हो गया। तो ये तो हिंदी में रिलीज नहीं हुआ है, नहीं तो अभी तक मैं देख चुका रहता। उम्मीद करता हूं कि ये जो संक्रांति के मौके पर जितने सारी भी फिल्में आई हैं वो सारा का सारा पास हो जाए। दो तो पूरा एकदम से पास हुए, एकदम से दिल लुटे, एक कैप्टन मिलर और दूसरा हनुमान, बहुत अच्छा लगा। ओके, अगर आप देख चुके हो तो जरूर comment करिएगा। Thanks for watching, have a nice day, take care.